महँगाई बढ़ गई। बगल में पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल में हमसे बहुत सस्ता डीजल पेट्रोल बिक रहा है, हम उससे बहुत महँगा बेच रहे हैं, फिर भी हम कहते हैं कि हम ही महान हैं। आप जीएसटी इतना अच्छा कानून है, आप कहते हैं कि जीएसटी बहुत अच्छा कानून है, तो पेट्रोल डीजल को, पेट्रोलियम प्रोडक्ट को क्यों नहीं? जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
तो अभी तो ज़्यादातर देखा जा रहा है महँगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गया और डीजल पेट्रोल का भी दाम बढ़ गया है, जिससे लोगों की परेशानियाँ बढ़ती जा रही है।
सर महँगाई बढ़ गई, इस सरकार में बैठे हुए लोगों को चिंता करना चाहिए ना, जिसको आप लोग वोट दे के जिता रहे हैं, जिसे सरकार बना रहे हैं, जो कहता है कि हम विश्वास मत हासिल किए हैं, उसको भी चिंता होनी चाहिए ना इस बात की कि महँगाई बढ़ गई। बगल में पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल में हमसे बहुत सस्ता डीजल पेट्रोल बिक रहा है, हम उससे बहुत महँगा बेच रहे हैं, फिर भी हम कहते हैं कि हम ही महान हैं। आप जीएसटी इतना अच्छा कानून है, आप कहते हैं कि जीएसटी बहुत अच्छा कानून है, तो पेट्रोल डीजल को, पेट्रोलियम प्रोडक्ट को क्यों नहीं जीएसटी में ला रहे हैं आप? काहे लिए आप उस पर इतना टैक्स ले रहे हैं? इस तरह से जहाँ कोरोना काल में लोगों का अपना घर बिक गया, ज़मीनें बिक गई, बैंक डिपॉजिट ख़त्म हो गए, औरत का गहना बिक गया, ऐसे समय में आपने पेट्रोल का दाम, डीजल का दाम बढ़ा दिया। आपको उल्टा देना चाहिए, आप छीन रहे, ये अन्याय नहीं है क्या? और इसको सुनेगा कौन? आप अडानी अंबानी के इतने दीवाने हो गए हो कि आप पूरा देश उनको देना चाह रहे हैं। ये जापान नहीं है, ये अमेरिका नहीं है, भारत है। जब दुनिया में बैंक बंद हो रहा था, भारत की अर्थव्यवस्था कभी ख़राब नहीं हुई, क्योंकि ये भारत है। हम लोग देसी तरीके से ज़िंदगी जीते हैं, हम विदेशी स्टाइल से नहीं रहते। इतना ज़्यादा आप कर्ज, बैंक डुबा रहे, जीडीपी ख़त्म कर दिए, एनपीए लाखों करोड़ चला गया। ये आम जनता समझती है इस बात को? कितना अट्ठारह परसेंट जीएसटी ले रहे हैं आप, एक रिक्शा वाला से भी अट्ठारह परसेंट जीएसटी लेते हैं। किसान को आप क्या दे रहे हैं? किसान आज छः महीने से ज़्यादा हो गया बैठे हैं अपनी मांग को लेकर के, आप सुन नहीं रहे उनको, उनसे बात नहीं कर रहे। आपने उनको जेल भिजवाया, मारा पीटा, फर्जी मुकदमे में फंसाया, और आप सुन नहीं रहे, किसान को नहीं सुन रहे। आप सुनना किसको चाह रहे हैं? और नफरत की बाजार लगा रखे हो हिंदू मुसलमान धर्म मजहब के नाम पर। कौन धर्म बुरा सिखाता है? कोई धर्म है जो खराब करता है किसी को? सब अपने अपने धर्म, भारत का संविधान हमको हर धर्म की आज़ादी देता है। आप योग करा रहे हैं, जिसके घर में बच्चा मर गया, जिसका बेटी मर गया, जिसका पतोहू मर गया, जिसका बाप मर गया, जिसका ससुर मर गया, एक एक घर में पाँच पाँच लाशें निकली हैं, उनसे पूछे कि योग करोगे कि क्या करोगे? उनको आर्थिक सहायता नहीं दिया आप, पुनर्वास के लिए कोई इंतजाम नहीं किया आप, और आप डीजल पेट्रोल पर उल्टा दाम बढ़ा दिए, उसकी मार किस पर पड़ेगी? आम इंसान पे पड़ेगी ना, जो दवाइयों के बगैर मर गया। पाँच पाँच रुपए की दवा है डेक्सामेथासोन, एजिथ्रोमाइसिन, डॉक्सीसाइक्लिन, ये सब कोरोना में दवा काम आने वाली, अस्पतालों में नहीं मिल रही थी। रेमडेसिविर और इतनी महँगी महँगी दवाएं, बातें करने से नहीं होगा। इसीलिए हमारे देश में आम इंसान पर सोचने वाला कोई नहीं है।
तो पप्पू यादव तो कोरोना काल में बहुत ज़्यादा गरीबों का हेल्प भी किए थे, सबने देखा था, लेकिन अभी उनको जेल में डाल दिया गया है, क्या कुछ कारण रहा है?
ये सवाल तो जनता खुद पूछे सरकार से ना। सबको पता है कि क्यों जेल में डाल दिया गया। पप्पू यादव भी सबकी तरह कमीशन खाते तो आज सांसद होते, किसी से दूसरी सीट पर समझौता कर लिए होते तो आज सरकार में होते, लेकिन पप्पू यादव ने समझौता नहीं किया, अकेले लड़ना पसंद किया। हम विचारों से समझौता नहीं कर सकते, हमको कोई दिक्कत नहीं सरकार किसी की चले, लेकिन आम जनता के चेहरे पर खुशी आवे और सरकार हमसे बात करे और समस्याओं को सुने। हम क्या कर रहे हैं, हम तो एक दिखा रहे हैं ना कि भाई हम ऑक्सीजन बांट रहे हैं, दवाई बांट रहे हैं, तो आप उसको जेल में डाल दे रहे हैं। और जो पचास परसेंट कमीशन खा रहा है उसको जेल में कब डालेंगे? सांसद और विधायक पूरी पूरा देश का बच्चा बच्चा जानता है कि मोटरसाइकिल से चलते थे, अब कार से चल रहे हैं, बंगला बना लिए, घर बना लिए, वो, वो कारण नहीं, उनको जेल में कब डालेंगे आप? सरकार को अगर शर्म है तो उनको जेल में डाल के दिखावे ना। पप्पू यादव तो आम इंसान है, वो निकल चुके हैं आम इंसान के दर्द को बांटने। हम जानते हैं कि एक सिलेंडर दे देने से या सौ सिलेंडर दे देने से कोरोना ख़त्म नहीं होगा, लेकिन जो भी मेरी हैसियत है उस हैसियत के सहारे हम तो पब्लिक के साथ खड़े हैं ना।
धर्मेंद्र प्रधान जो हैं पेट्रोलियम मंत्री, उन्होंने वादा किया था मार्च के महीने में कि तेल का दाम घटेगा, लेकिन लगातार बढ़ते जा रहा है। अभी तो बिहार में सौ के ऊपर चला गया है पेट्रोल का दाम।
सर वो लोग क्या कहेंगे, सौ साल पुरानी आरएसएस है और आरएसएस की प्रायोजित पार्टी है भारतीय जनता पार्टी। आरएसएस का नारा हम बचपन से सुनते आए हैं, स्वदेशी। आज जब प्रधानमंत्री मोदी जी बने तो इन्होंने कहा कि हंड्रेड परसेंट एफ डी I लाएंगे, स्वदेशी नहीं सौ परसेंट विदेशी। तो आरएसएस क्या कर रही थी? इसका मतलब कि आप लोग कथनी करने में बहुत फ़र्क है। आप तो ज़िंदगी भर हमको स्वदेशी स्वदेशी सिखाए और जो हमने आप सरकार में ला दिए तो आप कहते हो कि हम विदेशी। हम क्यों विदेशी करेंगे? हम जो भी हमारी व्यवस्था है हम अपनी व्यवस्था में करेंगे। हम कर्जा लेके गाड़ी थोड़े खरीद लेंगे। हम तो अपने बाप दादा की संपत्ति को आराम से बचा के रखेंगे ना, कि उसको बेच के हम फॉर्चूनर खरीद लेंगे। बड़े बड़े जहाज़ खरीद रहे, बड़ा बड़ा का कारखाना लगा रहे, और यहाँ आदमी मर रहा है दवाई के बगैर, वो भी दस बीस रुपये की दवाई के बगैर मर रहे। कोई पूछने वाला है? अन्याय अत्याचार, पुलिस वाले मारने का अधिकार है क्या देश के नागरिक को? आप देश के मालिक को नौकर मारेगा? आप कोई अब निकल गया अपने घर से, पैसा जिस तरह से वो पुलिस वालों ने पैसे वसूली किए हैं इस कोरोना काल में, हद हो गई उसकी। पूरे बिहार, पूरे देश में पुलिस वालों ने ज़बरदस्त वसूली की है और मार मार के वसूला पैसा। कोई सुन रहा है उनको? मैं तो सरकार से अपील करता हूँ कि दो चीज़ के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाइए, ट्रिब्यूनल बना दीजिए कि जिसको पुलिस ने मारा है वो आके एफ I R लिखावे, और जो फर्जी दवाई से लोग मरे हैं वो आकर के एफ I R लिखावे। कोरोना से लोग मरे हैं और उससे भी ज़्यादा फर्जी दवाओं से मरे हैं। जो दवा ठीक थी उसको लोगों ने खाया, वो ठीक हो गए, फर्जी दवा खाया वो काम नहीं की, वो लोग मर गए।
बिहार के अंदर फर्जी दवाओं का बहुत बड़ा रैकेट है जो कोरोना में लोगों की जान लिया है। सर, और उड़ीसा में हमारी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं देवाशीष जी, उन्होंने आवाज़ उठाई है। वहाँ के उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर ने क्राइम ब्रांच को ये आदेश किया है कि फर्जी दवाओं की जांच करो और जो लोग भी पकड़े जाते हैं उनको जेल में डालो। बिहार सरकार से भी हम आपके माध्यम से मांग करते हैं कि फर्जी दवाएं बेचने वालों को आप जांच करिए और जेल में डालिए उनको, और अब से भी रोकिए। आज फर्जी दवाओं के लिए पूरा बिहार बाजार बन चुका है फर्जी दवाओं का, इसलिए फर्जी दवाओं के ऊपर जांच करके उनको तुरंत अंकुश लगाइए। कानून बनाइए, आम जनता के लिए बनाइए। ये लोग कानून बनाते हैं नेता के लिए कि कैसे नेता अफसर ये दोनों मिल करके, अभी बाढ़ का समय है, अब बाढ़ आने वाली है, बाढ़ का कोई परमानेंट इंतजाम हो सकता है कि नहीं हो सकता है? दुनिया में बहुत जगह बाढ़ आती है, लेकिन एक साल दो साल के बाद वो वहाँ की सरकारें काम कर लेती हैं। हमारी सरकार इसलिए काम नहीं करती है कि इनको बाढ़ से, जब बाढ़ खत्म होगी, अफसरों के और नेताओं की कोठियाँ दिल्ली में खरीदी जाने लगेंगी। बाढ़ के पैसे से दिल्ली में ये लोग कोठी खरीदते हैं, बड़ा बड़ा बंगला खरीदते हैं, बड़े बड़े अपने बच्चों के नाम फैक्स डिपॉजिट कराते हैं, ज़मीनें खरीदते हैं। इसलिए कभी बाढ़ का इंतजाम परमानेंट नहीं हो सकता है बिहार में। बिहार के लोगों को ऐसा ही जात बिरादरी धर्म मजहब के नाम पर वोट देते रहेंगे, बाढ़, भ्रष्टाचार, तिरस्कार, अपमान सहते रहेंगे। जय हिंद।